आज कल की दौर्ती भागती दुनिया में बहुत सी लोग है जोडों के दर्द और अर्थराइटिस का शिकार इसकी वज़े से दौरना भगना तो दूर वो सही से चल भी नहीं पाते अर्थराइटिस एक तरह का आटो इम्म्यून डिस ओर्डर होता है जब शरीर की प्रतिरक्षा प्रडाली शरीर की उतकों पर हमला करती है जिससे जोडों में दर्द शुरू हो जाता है जोडों में दर्द, जकडन और सूजन अर्थराइटिस का प्रमुक लक्षड है और इसके साथ ही आपके प्रभावित अंग लाल पर जाते है और आपके चलने की गती कम हो जाती है ठकान होती है, भूप में कमी होती है और आपको अनीमिया भी हो सकता है अर्थराइटिस को दूर करने के लिए डॉक्टर्स जो दवाईयां देती है उनके साइड एपक्स भी हो सकते है लेकिन इसे नाच्रोल तरीके से भी ठीक किया जा सकता है शरीर के जादा वजन की वज़े से अर्थराइटिस हो सकता है तो वजन घटाने से आपको जोडों के दर्द से दाहत मिल सकती है गर्म और थंडी थेरपी से भी जोडों के दर्द में और जकडन में आराम मिलता है इसलिए अर्थराइटिस से ग्रशित लोगों को सर्दियों में गर्म पानी से नहाना जाए और थंडी थेरपी से सूजन में आराम मिलती है एक्योफेंचर से भी अर्थराइटिस ठीक होता है इस धेरपी में आपके विशिस्ट पॉइंट्स पर सुईया लगाई जाती है योग करने से जोडों को लचीला पन मिलता है और दर्द में काफी आराम भी मिलता है